अपने लास्ट क्लास तक ये पढ़ लिया था, मतलब एक तरीके से शीत युद्ध का या कोल्ड वॉर का बेसिक नॉलेज अपन ने कर लिया था। आज से एक तरीके से प्रॉपर तरीके से अपनी क्लास स्टार्ट हो जाएगी। शीत वॉर के बेसिक युद्ध में अपन ने पढ़ा था कि दुनिया को अपने संसार को दो दुनिया में बांट दिया था। पहली दुनिया यूएसए और सेकंड दुनिया, दूसरी दुनिया अपन ने यूएसएसआर को रख लिया था, और तीसरी दुनिया अपन ने गुट निरपेक्ष को भी अपन ने रखा है, नॉन अलाइंग मूवमेंट, उसकी अपन चर्चा करेंगे। बात अभी पहली दुनिया दूसरी दुनिया की चल रही थी, उसी को कंटिन्यू चलेंगे। और शीत युद्ध का एक सबसे बड़ा चरम पॉइंट, चरम बिंदु, शीत युद्ध का चरम बिंदु या फिर कोल्ड वॉर का एक हाई पॉइंट, पीक पॉइंट जिसे बोलते हैं, हाई पॉइंट था, और वो था क्यूबा। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, बड़े ध्यान से आपको समझना है, क्यूबा मिसाइल क्राइसिस। ठीक है, ये जो क्यूबा मिसाइल संकट था या फिर क्यूबा मिसाइल क्राइसिस था, इसको चरम बिंदु क्यों कहते हैं शीत युद्ध का, हाई पॉइंट क्यों कहते हैं कि इसमें ऐसी हालत बन गई थी, एक बार ऐसी कंडीशन आ गई थी, ये थर्टीन डेज तक मामला चला। ठीक है, तेरह दिन तक ये इस तरीके से मान सकते हैं अपन की ऐसा लोगों को लगा कि आज युद्ध होगा, कल युद्ध हो जाएगा, होगा होगा, मतलब ऐसा लग रहा था कि थर्ड वर्ल्ड वॉर यानी तीसरा विश्व युद्ध बहुत हो, पक्का है अब तो। इस क्यूबा संकट को जब ऐसी स्थिति बन गई थी जब ये हुआ। एक्चुअल में क्यूबा क्या है कि क्यूबा एक आयरलैंड है, मतलब क्यूबा एक द्वीपीय देश है जिसके चारों ओर पानी ही पानी है और ये अमेरिका के बिल्कुल पास में है। अगर आप वर्ल्ड के मैप को देखेंगे तो देखो ये यूएसए है, अमेरिका, मैक्सिको सिटी वगैरह हो गई, और ये रहा क्यूबा। इसको एरो बना के थोड़ा सा बड़े शेप में दिखा दिया, अगर आप शेप में देखेंगे तो ये आपका क्यूबा है। क्यूबा एक्चुअल में है तो अमेरिका के बिल्कुल पास में, बिल्कुल पास में अमेरिका के, लेकिन यहाँ पर जो रहते हैं लोग, वो उनकी जो आइडियोलॉजी है, उनकी जो विचारधारा है, वो है कम्युनिस्ट, यानी कि वो साम्यवादी विचारधारा के लोग हैं, कम्युनिस्ट आइडियोलॉजी को मानने वाले लोग हैं। और मैंने आपको फर्स्ट क्लास में सारी बातें नॉलेज करवा दिया था कि साम्यवादी विचारधारा को मानने वाले लोग यूएसएसआर के फॉलोअर होते हैं। ठीक है, यानी कि सोवियत संघ को मानते हैं वो, क्योंकि सोवियत संघ उस आइडियोलॉजी पे चलता है। अब प्रॉब्लम कहाँ होती है कि ये मानता तो यूएसएसआर को है, सोवियत संघ को है, क्योंकि इनकी जो आइडियोलॉजी है वो कैसी है, कम्युनिस्ट है, लेकिन ये अमेरिका के पास में है। तो इससे सोवियत संघ को ये डर रहता है कि ये जो क्यूबा है, क्यूबा जो है ये अमेरिका के पास में, तो अमेरिका कभी भी इसको क्या कर लेगा, इस पर अपना अधिकार कर लेगा। ठीक है, ये सोवियत संघ को डर है इस चीज़ का, सोवियत संघ के नेताओं को डर है, यूएसएसआर के लीडर को ये डर है कि यार क्यूबा तो बिल्कुल यूएसए के पास में, कभी भी इसको हड़प लेगा। और यहाँ पर जो आ, इनके जो प्रेसिडेंट है, अभी मैं आपको वो बता दूंगा, तीनों के नाम लिखे हैं मैंने, पर फिदेल कास्त्रो, फिदेल कास्त्रो का तख्ता पलट कर देगा, मतलब फिदेल कास्त्रो को अपने वहाँ से पोस्ट हटा देगा और वो राज स्थापित कर लेगा। इसलिए सोवियत संघ जो है, यूएसएसआर जो है, वो इसके यहाँ पर क्या करता है, नाइनटीन सिक्सटी टू के अंदर अपनी मिसाइल वगैरह सेट लगा देता है यहाँ पर, किसमें, इस क्यूबा में।
तो इससे क्यूबा वाले जो, सॉरी, जो अमेरिका है उसको बाद में पता चलता है कि यार यहाँ तो सोवियत संघ ने अपनी मिसाइलें लगा ली। और वो भी कैसे पता चलता है कि 1962 में होता है क्या है कि जो एक जो स्पाई प्लान होते हैं, मतलब जासूस जो प्लान घूमते हैं निगरानी करने वाले, तो एक यूएसए का स्पाई प्लान जो होता है वो इसके ऊपर से निकल रहा होता है, ठीक है, क्यूबा के पास से निकल रहा होता है। तो उसको नज़र आता है कि क्यूबा में कई जगह हैं, एक कई जगह हैं जहाँ पर जो यूएसएसआर सोवियत संघ का मिसाइल मतलब जो लगी हुई है। उनको ऐसा लगा कि यार तो इसने एक मिलिट्री कैंप लगा लिया यहाँ पर क्यूबा के अंदर, और वो सोवियत संघ के झंडे वगैरह होते हैं, उनसे पता चल जाता है कि ये तो सोवियत संघ का है, यानी कि यूएसएसआर का यहाँ पर कैंप लग गया, एक आर्मी का लग गया और यहाँ पर मिसाइल लगा ली। तो फिर उनके नेताओं को पता चलता है, तो फिर वो क्या करते हैं, जो यूएसए के, जो अमेरिका के जो नेता हैं, ठीक है, वो इस क्यूबा सॉरी सोवियत संघ को, यूएसएसआर को कहते हैं कि भाई आप यहाँ से जितने भी अपने आपके आर्मी के, मिलिट्री के जंग जंगी बेड़े जितने भी हैं, इनको यहाँ से हटा लीजिए, जहाज़ वगैरह हटा लीजिए, शिप वगैरह, क्योंकि ये बात ठीक नहीं है। ये हमारे पास क्या है, काफ़ी सारे इनके बहस चलती है। एक्चुअल में होता क्या है कि फिर ये भी एक जवाब देता है वापस, कौन, रशिया। मैं आपको एक डायग्राम और समझाता हूँ। रशिया क्या जवाब देता है, रशिया कहता है कि ठीक है, आपकी बात ठीक है, हम यहाँ से हमारे जंगी जहाज़ बेड़े जितने भी यहाँ पर हमने शिप वगैरह आर्मी मिलिट्री कैंप लगा दिया वो हटा लेंगे, लेकिन अमेरिका भी कम नहीं है। अमेरिका क्या करता है कि अमेरिका राज है यहाँ पर टर्क, इस तुर्की में, ठीक है, जो मैंने गोला बनाया है ये तुर्की है, ठीक है, तुर्की, और ये तुर्की बिल्कुल रशिया के पास, ये रशिया आपको यूएसएसआर दिख रहा होगा, रशिया बता दूंगा यूएसएसआर के टुकड़े होने के बाद में फिर पंद्रह कंट्री बन गई थी, वो भी बता दूंगा नेक्स्ट क्लास में, लेकिन आप एक एक टॉपिक लेंगे प्रॉपर तरीके से समझो। ये जो तुर्की है, इस तुर्की पर यूएसए ने अपने ज़बरदस्ती वहाँ पर मिलिट्री कैंप लगा रखे हैं, मिसाइलें वगैरह लगा रखी है, जो बिल्कुल रशिया के पास में है, ठीक है, लेकिन ये यूएसए को फॉलोअर है, उनकी आइडियोलॉजी को मानने वाले लोग हैं। तो ये कहता है रशिया कि तू एक काम कर, तुम यहाँ से अपनी सेना वगैरह हटा लो, हम यहाँ से हटा लेंगे, दोनों तो कोई टेंशन नहीं है, क्योंकि अगर यहाँ अमेरिका यहाँ टिक जाएगा तो वो रशिया के ऊपर आराम से उसको अटैक करने के लिए हेल्प हो जाएगी, एक ग्राउंड मिल जाएगा। वैसे ही रशिया जो है उसको भी यहाँ जो है, ये देखो इसकी बात करूँ मैं, रशिया को यहाँ अगर आके टिक जाता है यूएसएसआर तो या रशिया, तो उसको अमेरिका पर अटैक करने के लिए थोड़ी हेल्प जगह मिल जाएगी, स्पेस मिल जाएगा। तो दोनों देश के बीच में फाइनली फिर समझौता हो जाता है कि मिल बैठ के काम कर लो, कल को लड़ाई हो जाएगी तो बहुत ज़्यादा गड़बड़ हो जाएगी। और जो यूएसए के प्रेसिडेंट हैं कैनेडी, कैनेडी भी स्पष्ट तौर पे जोर दे के रशिया को या यूएसएसआर को ये कहते हैं कि आप यहाँ से अपना मिलिट्री कैंप या जहाज़ जंगी बेड़े हटा लीजिए, ठीक रहेगा। फिर बाद में दोनों फाइनली मान जाते हैं और फिर यहाँ से हट जाता है, वो बात अलग है। तो एक बात मैं थोड़ा सा आपको मैप से बता दूँ, फर्स्ट ये देखो, ये अमेरिका का प्रेसिडेंट जॉन एफ कैनेडी, ये यूएसए के हैं, ठीक है, यूएसए के प्रेसिडेंट है। फिदेल कास्त्रो ये आपके क्यूबा के हैं, ठीक है, क्यूबा के प्रेसिडेंट है। और निकिता क्रुश्चेव, नाम में निकिता है लेकिन है ये मेल ही, निकिता क्रुश्चेव ये जो है क्या नाम इसका, यूएसएसआर के, यूएसएसआर के नेता हैं, यानी कि सोवियत संघ हिंदी में बोल सकते हो। बहुत बहुत इंपॉर्टेंट लीडर हैं ये, बात करेंगे इनकी भी। सोवियत संघ बहुत दिमाग से काम लेते हैं और दोनों की सहमति से, दोनों की रजामंदी से, दोनों की सूझबूझ से ये जो क्यूबा संकट टल जाता है। लेकिन लोगों को एक बार लग रहा था कि अब तो पक्का लड़ाई होके रहेगी, होके रहेगी, क्योंकि जो ये हैं यूएसएसआर, इसने यहाँ पर अपने मिसाइल वगैरह लगा ली थी, लोगों को बहुत ज़्यादा डर था। लेकिन फाइनली दोनों की सहमति से, सूझबूझ से काम ठीक हो जाता है। तो ये चीज़ें आपको पता होनी चाहिए, जो अपन आगे बात करेंगे। बहुत इंपॉर्टेंट नेता थे। बात कर, अच्छा एक भी ये बता दूँ कि ये जो फिडेल कास्त्रो है ये यहाँ पर चले गए थे इस निकिता से, क्योंकि कैनेडी जो थे ना वो ये चाहते थे कि फिदेल कास्त्रो इनकी इस क्यूबा को अपने अंडर में ले लें और अपनी इस आइडियोलॉजी को मतलब कंट्रोल रखें। लेकिन ये एक्चुअल में चले गए थे रशिया के पास हेल्प लेने के लिए और रशिया ने इसको मिलिट्री वगैरह की हेल्प भी करी थी, लेकिन फाइनली समझौता हो गया। तो इसलिए इसको पीक पॉइंट माना जाता है, क्योंकि लड़ाई होने के पूरे पूरे चांस थे लेकिन हुए नहीं। ये कुछ आप मैप बना सकते हो। और ये मैंने आपको तुर्की बता दिया जहाँ पर यूएसए का राज था, मतलब ज़बरदस्ती लगा रखी थी उसने सेना। और ये था अपना क्यूबा, ठीक है। अब थोड़े इसके बारे में पढ़ लेते हैं, नोट्स बना लेते हैं परफेक्टली। तो क्यूबा के मिसाइल संकट, हेडिंग आप क्या लगाएंगे? क्यूबा मिसाइल संकट, मैंने हेडिंग लगाई नहीं है इसमें, आप चाहें तो लगा सकते हैं क्यूबा मिसाइल संकट। इसके ऊपर ही ऊपर क्यूबा, हिंदी में बोले तो हिंदी में तो हो जाएगा क्यूबा मिसाइल संकट, ठीक है, मिसाइल संकट की हेडिंग हो जाएगी। और इंग्लिश वालों की हो जाएगी क्यूबा मिसाइल क्राइसिस, ठीक है, ये अपनी हेडिंग हो जाएगी Cuba missile crisis, very important है, ये आपको हेडिंग लगानी है और फिर एक एक पॉइंट शानदार तरीके से लिखना है। पहला पॉइंट कि ये अमेरिका के तट पर है, बिल्कुल आयरलैंड कंट्री है, छोटा सा एक द्वीपीय देश है क्यूबा, उसमें साम्यवादी, मैंने आपको लिखा दिया था, साम्यवादियों का शासन है। सोवियत संघ उसे कूटनैतिक और वित्तीय सहायता प्रदान करता था, ठीक है, ठीक है। Cuba, a small island country of the coast of America, was ruled by communist, वहाँ पर कम्युनिस्ट का राज है, और the Soviet Union provided him diplomatic and financially aid, उनको हेल्प करता है, ठीक है। दूसरी बात ये हुई कि अप्रैल 1961 में सोवियत संघ के नेताओं को यह चिंता सता रही थी। क्यों, ये क्या चिंता सता रही थी कि यार ये बिल्कुल अमेरिका के पास में है, अमेरिका साम्यवादियों द्वारा शासित क्यूबा पर आक्रमण कर लेगा, ये उनको डर था। और जो राष्ट्रपति हैं फिदेल कास्त्रो, उसको वहाँ से हटा देगा, तख्ता पलट कर देगा और उसको अपने अंडर में ले सकता है। किसको? क्यूबा को। In April 1961, Soviet leaders were worried that the US would overthrow President Fidel Castro by intervent, sorry, invading communist ruled Cuba. वो कर लेगा, उसको हटा देगा और अपने अंडर में कर लेगा, डर था। दो पॉइंट शानदार। तीसरा पॉइंट, सोवियत संघ का नेता थे निकिता क्रुश्चेव, बहुत इंपॉर्टेंट लीडर। निकिता क्रुश्चेव ने क्यूबा को रूस के सैनिक अड्डे के रूप में बदलने का फैसला किया कि चलो ठीक है, अब एक काम करेंगे। निकिता क्रुश्चेव ने कहा कि क्यूबा के अंदर अपना एक मिलिट्री कैंप लगाएंगे, फर्स्ट क्लास, कोई टेंशन नहीं है, और फिर देखते हैं देखिए यूएसए का क्या मतलब ये करेगा, क्योंकि इनको एक जगह मिल जाएगी। इन्होंने सोच लिया और मिसाइलें लगा भी दी, ठीक है। 1962 में क्रुश्चेव ने क्यूबा में परमाणु मिसाइलें तैनात भी कर दी, ठीक है। यानी कि Soviet leader Nikita Khrushchev decided to turn Cuba into a military base of Russia and 1962 Khrushchev deployed nuclear missile to Cuba, वहां पर लगा भी दी, फर्स्ट क्लास काम हो गया। मैंने कहा था ना, फिर ऊपर से एक वो जो स्पाइस जेट जा रहा था, स्पाइस जेट, उससे पता चला कि यार यहाँ तो मिसाइल लगी हुई है। मतलब तीन हफ्ते बाद इनको पता चला, तीन, थ्री वीक के बाद में पता चला। हथियारों की चेतावनी के बाद में, तैनाती के बाद में, हथियार मतलब मिसाइल लगा देना, इस तैनाती के बाद में सोवियत संघ यानी यूएसएसआर पहले की तुलना में अब अमेरिका के और नज़दीक आ गया, क्योंकि अमेरिका से यूएसएसआर काफ़ी दूर पड़ता है। लेकिन एक्चुअल में आपको एक बात, बात बताऊं, ये मात्र यूएसए से 145 किलोमीटर दूर है। कौन? क्यूबा। 145 किलोमीटर दूर है ये क्यूबा, ध्यान रखना। यूएसए से जो क्यूबा है वो 145 किलोमीटर दूर है। और जब रशिया या यूएसएसआर अगर यहाँ क्यूबा में आ जाएगा तो बिल्कुल सोवियत संघ तो बिल्कुल उसके पास में हो गया अमेरिका के, तो बहुत डबल, दुगना कम स्पेस हो गया उसके। तो अमेरिका के जो मुख्य भूभाग है, लैंड, मुख्य लैंड, लैंड है, उसके लगभग दो गुने ठिकानों या शहरों पर हमला बोल सकता था, क्योंकि नज़दीक आ गया, एक जगह मिल गई। Under the from close range and nearly double the number of bases और cities in the American mainland which could be threat by USSR. समझ गए, बिल्कुल पास आ गया। नेक्स्ट, क्यूबा में इन परमाणु मिसाइलों की तैनाती की जानकारी अमेरिका के, अमेरिका को तीन हफ्ते बाद पता चली, ठीक है। इसके बाद अमेरिकी राष्ट्रपति जॉन एफ कैनेडी, इसने आदेश दिया, किसको? सोवियत संघ को, यूएसएसआर को, कि अमेरिकी जंगी बेड़ों को आगे करके क्यूबा की तरफ जाने वाले सोवियत जहाज़ों को रोका जाए। ये कहा अपने सैनिकों को, या फिर ऐसा मान लिया अपने देश को ये आदेश दिया कि जल्द से जल्द हमारे जो अमेरिकी जंगी बेड़े उनको लगाओ आगे और रशिया को वहाँ से धकेल दो, यूएसएसआर को वहाँ से धकेल दो, ये उसने ऑर्डर दिया। The US came to know about the deployment of these nuclear missile in Cuba three weeks later. तीन वीक बाद पता चला। After this US President John F Kennedy ordered American warship to intercept any Soviet ships heading to Cuba as a, as a way of warning, uh, warning to, uh, warning the USSR of his seriousness. ठीक है, लेकिन हुआ क्या कि, अ, अमेरिका की चेतावनी से ऐसा लगा कि अब तो लड़ाई पक्की, क्योंकि रशिया ने मना कर दिया, यूएसएसआर ने मना कर दिया कि नहीं नहीं ऐसे हम कैसे हटा देंगे, आप भी वहाँ तुर्की से हटाओ, ऐसे नहीं, काफ़ी बहस चली। लेकिन फिर जो हम यूएसएसआर के जो नेता है निकिता क्रुश्चेव, मैंने कहा ना बहुत इंपॉर्टेंट लीडर है, उन्होंने देखा कि दोनों ही कंट्री बहुत पावरफुल, दोनों सुपर पावर हैं और लड़ लिए अगर तो बहुत ज़्यादा नुकसान हो जाएगा और कोई किसी को ख़त्म कर नहीं पाएगा, लेकिन नुकसान बहुत ज़्यादा हो जाएगा, पूरा संसार तबाह हो जाएगा और थर्ड जो थर्ड वर्ल्ड वॉर वर्ल्ड वॉर है वो पक्का होकर रहेगा, तीसरा विश्व युद्ध हो जाएगा। इसलिए दोनों ने सूझबूझ से वो मामला बिठा लिया। लेकिन बात यह है तो इन्होंने रोका जाए कहा, तो अमेरिका की चेतावनी से लगा युद्ध अब तो होकर रहेगा। इसी को क्यूबा मिसाइल संकट कहते हैं सब, इसीलिए ये सबसे बड़ा पॉइंट यही था। पीक माना जाता है कि क्यूबा अगर मिसाइल संकट है अब तो होगा ही होगा, लेकिन फिर भी तीसरा विश्व युद्ध टल गया, नहीं हुआ, ठीक है, के रूप में जाना जाता है। With the warning for America it seemed that the war would continue, मतलब होके रहेगा। This is known as Cuba missile crisis, इसी को क्यूबा मिसाइल क्राइसिस कहते हैं। वेरी इंपॉर्टेंट। थोड़ा सा और लिखेंगे एक पॉइंट और इसी के अंदर कि अमेरिका की गंभीर चेतावनी को देखते हुए सोवियत संघ, जिनके लीडर थे Nikita Khrushchev, very important leader, उन्होंने संयम से काम लिया और युद्ध को टालने का फैसला किया। Seeing the serious warnings of America, क्योंकि अमेरिका ने सीरियस वार्निंग दे दी कि या तो हट जाना वरना गड़बड़ हो सकती है, इसलिए उसने समझ गए वो कि the Soviet Union acted with restraint and decided to avoid the war, ठीक है, काम में फैसला, अच्छा संयम से काम लिया और युद्ध को टालने का फैसला किया। सोवियत संघ जहाज़ों ने अब कैसे फैसला लिया कि या तो उन्होंने जहाज़ों को अपनी गति धीमी कर दी, भाई जहाज़ आगे बढ़ रहे थे उनको धीरे धीरे थोड़ा, मतलब एक तरीका होता है हटने का, अचानक हटने से ऐसा लगता है डर गए आप, लेकिन धीरे धीरे ऐसा कि पता भी नहीं चला हट भी गए, ठीक है, जैसे धीरे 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 अपने जहाज़ों की गति कम कर दी, जो अपने शिप भेज रहे थे फटाक फटाक से उनको स्पीड कम कर दी, या फिर कुछ जहाज़ों को वापस मोड़ दिया कि चलो रहने दो कोई बात नहीं। इस प्रकार क्यूबा मिसाइल संकट है वो टल गया। अगर वन मार्क्स में आता भी है कि क्यूबा मिसाइल संकट कैसे चला, कैसे टला, कैसे नहीं हुआ, तो आपको लिख देना है कि जो अमेरिका के राष्ट्रपति है जॉन कैनेडी, उनकी सीरियस चेतावनी या वार्निंग को ध्यान में रखते हुए जो सोवियत संघ के जो यूएसएसआर के प्रेसिडेंट है निकिता क्रुश्चेव, दोनों की सूझबूझ से या फिर उनकी अमेरिका के प्रेसिडेंट की वार्निंग को ध्यान में रखते हुए दोनों की सूझबूझ से ये इस फैसले को टाल दिया गया, ठीक है, यानी कि लड़ाई को युद्ध में ना होने दिया और अपना जहाजी बेड़े थे या जहाज वगैरह शिप वगैरह थे उनको धीरे धीरे वहाँ से हटा लिया और टल गया, ठीक है, इस प्रकार क्यूबा मिसाइल संकट टल गया। तो हम अपने यहाँ पढ़ेंगे अपन, this ships of the Soviet Union either slow down और turn back, thus averted the Cuba missile crisis, वो बच गया, ठीक है। एक वन वन मार्क्स में नोट लिखा है मैंने, अगर आपको वन मार्क्स में पूछ भी लिया जाए कि क्यूबा मिसाइल संकट में महत्वपूर्ण भूमिका निभाने वाले दो विश्वविख्यात नेताओं के नाम बताइए। विश्वविख्यात नेता थे, क्योंकि इतना बड़ा क्राइसिस टाल दिया, मतलब कि तीसरा विश्व युद्ध होने से बच गया। जैसे हिटलर की वजह से द्वितीय विश्व युद्ध हो गया था, बताऊंगा शानदार स्टोरी के उसकी सुना दूंगा। देखो मैं ज़्यादा डीप इसलिए नहीं जाना चाह रहा कि अगर डीप अपन चले गए तो फिर तो भले आप पूरे दिन लिए बैठे रहो, अपना कोर्स थोड़ा सा ध्यान रखना पड़ता है। उन नॉलेज के लिए मैं अपन आपको मैं एक्स्ट्रा नॉलेज बताता रहूँगा। वैसे ही हिटलर की वो गलती की वजह से वो हुआ था, जर्मनी हार गया था, वो सब बातें। लेकिन ऐसे ही यहाँ पर जो हैं, यहाँ पर इन दोनों की सूझबूझ से तृतीय विश्व युद्ध, थर्ड वर्ल्ड वॉर टल गया। तो ये बड़ी चीज़ है, इसलिए इनको विश्वविख्यात नेता बोला जाता है। तो वो है सोवियत संघ के नेता तो थे निकिता क्रुश्चेव और अमेरिकी राष्ट्रपति जॉन एफ कैनेडी। दोनों की सूझबूझ से लड़ाई टल गई। लड़ाई में नुकसान ही है, फायदा बिल्कुल भी नहीं है। Two world war renowned leaders who played a key role in the Cuba missile crisis were Soviet leader. वो तो थे एक तो Soviet leader Nikita Khrushchev and US president John F Kennedy. तीसरा सॉरी नोट और अगला नोट है वन मार्क्स में कि क्यूबा मिसाइल संकट शीत युद्ध का चरम बिंदु था। वन मार्क्स में आ सकता है कि सबसे चरम बिंदु, हाई पॉइंट शीत युद्ध का या फिर अपने कोल्ड वॉर का, तो वो कौन सा था? वो यही था क्यूबा मिसाइल संकट। क्यूबा मिसाइल संकट शीत युद्ध का चरम बिंदु था। The Cuba missile crisis was a high point of the cold war. छोटे छोटे टॉपिक इंटरेस्ट के साथ पढ़ेंगे। क्यूबा मिसाइल संकट में कोई सा भी क्वेश्चन अगर आ गया इस नोट से बाहर नहीं जाएगा, परफेक्टली आपको पढ़ना है, ठीक है, ओके।